Hi everyone, welcome back to my channel London Dreams. कैसे हो आप सब? सो, आज भी वीकेंड का दिन है और अभी जो बाहर में मौसम का हाल बताऊं तो इतनी तेज़ धूप है कि बाहर जाया नहीं जा सकता। पहले पहले तो लोग वीकेंड के टाइम पे पूरे रास्ते पर लोग दिखते थे, अभी वीकेंड में भी कोई लोग नहीं देखते क्योंकि इतनी धूप है। बाईस या तेईस डिग्री का अराउंड है, फिर भी ऐसा लगता है कि आप बाहर निकल नहीं सकते, उतनी तेज़ धूप है। सो, आज जो वीडियो का टॉपिक है वो कुछ बहुत डिफरेंट टॉपिक है, बहुत मिक्स टॉपिक है, क्योंकि हर किसी का जो जितने भी सवाल है ना, मैंने उन सवालों को एक एक पॉइंट बनाया हुआ, एक नोट बनाया हुआ कि मैं उस सवालों के बारे में आज जवाब दूंगी कि इसका जवाब क्या हो सकता है। मैंने वो सारे उन सारे पुराने वीडियोस में जितने भी आपने कमेंट करी है उन कमेंट को मैंने पिकअप किया, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कमेंट है जिस रिलेटेड, तो उस पर बात करते हैं। और सबसे है, क्या हम स्टूडेंट जो भी आते हैं वो अपना कॉलेज का फ़ी निकाल सकते हैं? क्या मैं छः महीने का फ़ी पे करके आऊँ, जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट होता है वो पे करके आऊँ और सेकेंड फ़ी मैं खुद पे कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा? तो पहली बात तो मैं आपको ये बता दूँ, देखो आप जब आते हो यहाँ पे, सो आप आज आ गए मानो और आपको जॉब, अब आपने कल से जॉब ढूंढना स्टार्ट कर दिया। जब आप जॉब ढूंढना स्टार्ट भी करोगे तो भी लकीली आपको अगर जॉब मिल भी गया तो पंद्रह दिन या बीस दिन लग जाएंगे उस जॉब ढूंढने में, और आप जो मिनिमम रेंज होता है वो पंद्रह बीस दिन तो लेके ही चलिए। ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पे आते ही आपको जॉब मिल जाएगा, आपको ढूंढना पड़ेगा, सब कुछ समझना पड़ेगा, जब जाके आपको जॉब मिलेगी। उस प्रोसेस में आपका एक महीना टाइम लग जाएगा। अगर आप देखिए, अगर एक महीना आपका लग गया, फिर उसके बाद आप सेमेस्टर कितने टाइम का होता है, सेमेस्टर छः महीने का बोला जाता है, बट ऑल्दो सिर्फ चार महीने का ही होता है। चार महीने के बाद आपको सेकेंड इंस्टॉलमेंट के फ़ी पे करने का टाइम पीरियड आ जाएगा और आपने काम कितना किया होता है, तीन महीने काम किया होता है, और वो तीन महीने में तो सिर्फ आपको बीस घंटे ही काम करना अलाउड होता है स्टूडेंट को। आप हफ्ते में बीस घंटे काम कर सकते हो। और मैं आप बार बार बोलती हूँ कि जो एक घंटे का वेज रेट है और जो नेशनल वेज रेट है वो नाइन पॉइंट फाइव है। अगर आपने कुछ डिफरेंट काम किया, अगर आप वेयर हाउस में काम करते हो, केयर वर्कर के वीज़ा, केयर वर्कर में काम करते हो, तो आपका जो अमाउंट होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट हो सकता है कि दस पाउंड बारह पाउंड तक। वैसे बारह पाउंड से ज़्यादा ऑल तो है भी नहीं, बहुत रेयरली है जो एजेंसी आपको तेरह पाउंड या चौदह पाउंड देती है, बट जो जो मैक्सिमम बाकी एजेंसीज देती है वो दस से बारह पाउंड ही देते हैं। सो ऐसा ऐसा होता है तो आपको खुद कैलकुलेट करिए कि आप कितना कमा पाओगे। और तीन महीने के अंदर आपके पास दूसरे जॉब या जो जो दूसरे टाइप्स के जॉब होते हैं, तो अगर आप उसमें भी जाओगे तब भी आप उतना अमाउंट सेव नहीं कर पाओगे। इसीलिए मैं प्रेफर करूँगी कि आप अपना जो पहला साल का फ़ी होता है वो पूरा पे करके आइए। मैंने पहले भी वीडियो में बताया हुआ है कि आप अपना एक साल का फ़ी तो पे करके आ ज़रूर आना, ताकि आप एक मेंटली स्ट्रेस आउट ना हो, है ना, आप आपको समझ आए कि आपको क्या करना है। सो, ये दूसरा सवाल ये होता है, क्या स्टूडेंट पैसा घर भेज सकता है? हम तो जितने भी हम इंडिया से आते हैं, मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, हमारे बहुत सारे सपने होते हैं कि हम अपनी फैमिली के लिए कुछ करना चाहते हैं। किसी को घर बनाना होता है, किसी को कुछ करना होता है, किसी के पास स्टूडेंट लोन होती है जो पे करना होता है। तो हम सबको जल्दी होती है, मुझे भी जल्दी था कमाऊँ फटाफट अपना जितने भी ड्रीम्स है वो पूरे करूँ। बट मैं ये कहती हूँ कि हर चीज़ में टाइम लगता है, गुड थिंग्स टेक्स टाइम्स जो बोला जाता है वो एक्चुअल है, क्योंकि आप आते ही जॉब नहीं ले सकते हो, आपको टाइम देना पड़ेगा अपना जॉब फाइंड आउट करने के लिए। फिर आप जॉब में जाओगे, अगर आपका वीकली पे होता है तो आप एक एक हफ़्ते तक रुकोगे और एक हफ़्ते में आपका बीस घंटे ही काम करना अलाउड है तो बीस घंटे के हिसाब से आपको कितना मिलेगा? मतलब अगर आप दस पाउंड भी कमा रहे हो तो बीस घंटे में आपको दो सौ पाउंड मिलेंगे। और यहाँ पे आपका उतना खर्चा भी होगा, आपको रेंट पे करना होगा, आपका दूसरे खाने पीने का सामान का पे करना होगा, आपका बिल्स पे करने होंगे दूसरे टाइप के तो आपके भी अपने एक्सपेंसेस होते हैं। फिर अगर आपको अपने यूनिवर्सिटी के फ़ी के भी पे करने के लिए अगर आपको अपने प्रेशराइज कर दिया अपने आप को तो आप लाइफ बहुत टफ हो जाएगा। इसीलिए इतना टफ मत बनाइए अपने लाइफ को। ऑल तो जब अपने लोन लेके आ ही रहे हो, किसी से हेल्प लेके आ ही रहे हो तो एक साल का फ़ी पे करके आइए ताकि आप आराम से कमा सको, फ्री माइंड होके, एक हेल्दी होके आप कमा सको, किसी भी डिसीजंस आप अच्छे से ले सको, तो उस हिसाब से प्रेफर करिए। और हाँ, एक एक बार आपका लाइफ सब सेट हो जाए, मतलब आपको जॉब है, आपके पास एक जॉब है, दूसरा जॉब है और आप कमाना स्टार्ट कर रहे हो, तो थोड़ा थोड़ा आप सेव करके अपना जितना भी लोन होगा वो पे करना स्टार्ट कर सकते हो। उसके लिए थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, थोड़ा सा मैं, मैं बोलूँगी छः से आठ महीने आप लेके चलिए। इसलिए एक साल का फ़ी पे करना, ताकि एक साल के बाद जब आप फुल टाइम काम कर सकते हो, जब आप एलिजिबल होते हो, इधर वो टर्म टाइम पे भी होता है जब यूनिवर्सिटी की छुट्टीज होती है तब आप काम कर सकते हो, तब आप सेव कर सकते हो। जितना आप अपना खर्चा कम करोगे और जितना घंटे आप ज़्यादा काम करोगे उतना कमा सकते हो। जबकि स्टूडेंट को 20 घंटे से ज़्यादा काम करना अलाउड नहीं है, तो वो आपको प्रेफर करना है कि आप कैसे करोगे वो वो आप जानते हो अच्छे से, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो यही है, पैसा भेजा जा सकता है बट पहले ही आते ही नहीं होगा, उसके लिए आपको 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 समय देना होगा। और जो यहाँ पे काफ़ी एप्लीकेशंस है वहाँ उसके थ्रू आप पैसा भेज सकते हो। एंड दूसरा जो सबसे ज़्यादा लोग पूछते हैं वो है यूनिवर्सिटी का, कि ये यूनिवर्सिटी कैसा है, वो यूनिवर्सिटी कैसा है, ये जगह कैसा है, ये कोर्स कैसा है, जो कि रिलेटेड एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट का जो ज़्यादातर क्वेरी होता है। तो मैं आपको बता दूं कि यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पे आप हर कोई यूनिवर्सिटी बहुत अच्छे है, यूके के हर एक यूनिवर्सिटी टॉप यूनिवर्सिटी है। अगर वो पब्लिक यूनिवर्सिटी है तो और भी अच्छा, प्राइवेट यूनिवर्सिटी ज़्यादा पब्लिक यूनिवर्सिटी को प्रेफर करना इन टर्म्स ऑफ जो रिकॉग्निशन होती है, वर्ल्ड वाइड रिकॉग्निशन होती है, वो पब्लिक यूनिवर्सिटी को ज़्यादा मिलती है। जैसे यहाँ के बड़े बड़े ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी या और भी जितने टॉप टेन यूनिवर्सिटी, उनको छोड़ के भी अगर आप कोई भी यूनिवर्सिटी में भी जाओगे यूके में, हर यूनिवर्सिटी यहाँ पे बेस्ट यूनिवर्सिटी है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से निकलो, क्योंकि इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए प्लेसमेंट तो होता नहीं है। अगर जब प्लेसमेंट होता नहीं है तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी जाओ उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एंड आप पूछते हो कि यूनिवर्सिटी की फ़ी कितनी होगी, मैं इसका एग्जैक्टली फिगर नहीं बता पाऊंगी क्योंकि fee college to college depend होगा, आपके कोर्स टू कोर्स डिपेंड होगा। जो लोग इंजीनियरिंग पढ़ने आते हैं, जो लोग मास्टर्स करने आते हैं, जो लोग साइंस के फील्ड से आते हैं, मेडिकल फील्ड से, वो हर फील्ड का अलग अलग फ़ी है। तो मैं एक एक यूनिवर्सिटी का साइट खोल के मैं आपको बता नहीं पाऊंगी। ये आप ये बहुत ईजी है, आप खुद से चेक कर सकते हो। जो भी यूनिवर्सिटी का फ़ी आप जानना चाहते हो उनका पोर्टल खोलिए, यूनिवर्सिटी का वेबसाइट खोलिए और वहाँ पे आप अपना सब्जेक्ट डाल के खुद चेक कर सकते हो। इंटरनेशनल स्टूडेंट के लिए वो अमाउंट वहाँ पे लिख दिया गया होता है, तो वो बहुत ईजी है, आप खुद से भी चेक कर सकते हो। और आप जो बोलते हो कि सस्ता फ़ी किसी यूनिवर्सिटी में होगा, सस्ता मैं आपको बता दूँ कि मिनिमम जो होगा वो दस लाख से कम की यूनिवर्सिटी यहाँ पे नहीं होगी। बहुत ऐसा हो सकता है जो लोग बोलते हैं कि नहीं मेरा तो आठ लाख में हो गया, मेरा सात लाख में हो गया, वो उस ऐसा हो सकता है कि उनको स्कॉलरशिप मिली हो। स्कॉलरशिप आपको कैसे मिलता है? स्कॉलरशिप के बहुत दूसरे कैटेगरीज भी है, बट मैं ये जो एक नॉर्मल है वो बता देती हूँ। जो नॉर्मल में होता है, अगर मैं स्टूडेंट हूँ, मैंने इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करी है और मेरा जो ग्रेजुएशन का परसेंटेज है या फिर मेरी ट्वेल्थ की जो परसेंटेज है मेरी अगर सेवेंटी से ऊपर है तो मेरा चांसेस है कि मुझे ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट स्कॉलरशिप मिले। अगर आपका फ़ी दस लाख है तो आप खुद सोचिए कि दस लाख में अगर तीस परसेंट भी आपको स्कॉलरशिप मिलती है तो वो आपका तीन हज़ार हो गया, जिसमें से आपका टोटल फ़ी सात हज़ार हो गया। तो ऐसे करके आपका सात लाख लगता है। तो इस तरीके से लोग बताते हैं। ऑल्दो जो एक्चुअल फ़ी होती है वो दस लाख से कम की कोई भी यूनिवर्सिटी नहीं है। और ये मैं मास्टर्स के लिए बता, एक साल का रेट बता, अगर वो बैचलर पे आ रहे हो तो आप उसी हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हो कि कितने ईयर्स का आपका कोर्स है। तो इसीलिए ये जो सवाल पूछते हो आप लोग कि कितने हो सकता है फ़ी, या मैं ऐसा देख रहा हूँ जो सिर्फ आठ लाख के आसपास हो, तो आठ लाख के आसपास हो जाएगा अगर आप स्कॉलरशिप के कैटेगरी में या फिर एलिजिबल हो तो आप ऐसे इस तरीके से स्कॉलरशिप ले सकते हो। और स्कॉलरशिप मतलब जो नॉर्मल स्कॉलरशिप की बात करें उसमें और भी तरीका है, जैसे आप इंटरनेशनल स्टूडेंट को भी एक हज़ार या पंद्रह सौ तक की स्कॉलरशिप दिया जाता है और जो लोग पहले आते हैं फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विस वाले होते हैं उनको भी फाइव परसेंट तक स्कॉलरशिप दिया जाता है। और अगर आपने पूरा फ़ी वन शॉट में पे कर दिया है तो भी आपको टू पॉइंट फाइव या फाइव परसेंट का स्कॉलरशिप मिलता है। ऑल्दो आपको फ़ी पे करना ही है तो आपको पाँच परसेंट भी क्यों ना बचाए, इसीलिए आप पहले ही पे, पे करना प्रेफर करिए, ये मेरा सजेशन है। एंड then दूसरा है कि कोर्स, आप कहते हो मैं मार्केटिंग से हूँ, आप कहते हो मैं रिटेल इंडस्ट्री से हूँ, मैं सप्लाई चेन से हूँ, लॉजिस्टिक्स से हूँ, मैं बिजनेस मैनेजमेंट से हूँ, आप कोई भी फील्ड पर, हर फील्ड एक ही है। अकाउंटिंग होता है, मार्केटिंग, एक कंपनी में क्या होता है, एक एक डिपार्टमेंट होता है, तो हर डिपार्टमेंट में जॉब अवेलेबल है। आपने कोई भी पढ़ाई करी है, अगर आपका मार्केटिंग और ह्यूमन रिसोर्स का नॉलेज एक साथ है तो आप मार्केटिंग में भी जा सकते हो, ह्यूमन रिसोर्स में भी जा सकते हो। आप इंजीनियरिंग फील्ड से हो, अगर आप उस इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग में भी तो सिर्फ इंजीनियर तो नहीं होता, अगर कोई सप्लाई चेन में जाता है, कोई डिज़ाइनिंग में जाता है, कोई दूसरे पार्ट्स में जाता है, तो अलग अलग स्ट्रीम पे आ जा, आप जा सकते हो। तो हर जगह पे वैकेंसीज अवेलेबल है, आप सिर्फ उसको फाइंड आउट करो कि कहाँ अवेलेबल है। अगर जैसे मैंने दूसरे वीडियोस में भी बताया और इसमें भी बताया कि स्पॉन्सर लाइसेंस कंपनी ही आपको जॉब्स दे सकती है अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए देखना है, अगर आपको वर्क वीज़ा चाहिए तो, तो उन कंपनी का फाइंड आउट करिए, उन कंपनी के वेबसाइट में जाइए और वहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई करिए। इसके लिए आपको आपका सीवी बहुत स्ट्रांग बनाना है, आपका एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। एक्सपीरियंस अगर आपके पास नहीं है तो फिर भी आपके एकेडमिक नॉलेज उतना अच्छा होना चाहिए, आपका पर्सनैलिटी उतनी अच्छी, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स उतनी स्ट्रांग होनी चाहिए। तो जॉब के लिए आप टेंशन मत करिए, हर फील्ड में जॉब अवेलेबल है। एंड then जो दूसरा सवाल है कि कौन सी सिटी में आना चाहिए। सिटी आप यूके में कोई भी सिटी, यूके में जो बिग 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 सिटीज़ है, लंदन हो गया, मैनचेस्टर हो गया, बर्मिंघम हो गया, लीड्स, लीवरपूल, आप कहीं पे भी जाइए, हर सिटीज़ बेस्ट है, हर सिटीज़ में जॉब्स अवेलेबल है। अगर आप उन सिटीज़ के भी बाहर हो तब भी छोटे छोटे जो टाउन्स होते हैं उन टाउन्स में भी आपको जॉब अवेलेबल हो जाता है। अदरवाइज अगर आपको थोड़ा दूर भी जाना पड़े तो आप ट्रेन लेके वहाँ तक जा सकते हो।
तो इसलिए आपका सिटीज़ चूज़ करने में भी कोई दिक्कत नहीं, आप सिर्फ अपना कोर्स चूज़ करिए कि आपको कौन से कोर्स में जाना चाहिए। और मैं ये भी बता दूं कि लोग ये सवाल पूछते हैं कि कौन सा कोर्स ले तो हमारे लिए बेस्ट होगा। सो, मैं आपको बोलूँ कि आपको वो कोर्स लेना है जो शॉर्टेज ऑक्यूपेशन लिस्ट में आता हो। अगर आप ट्वेल्थ के बाद आ रहे हो तो आप अपना स्ट्रीम सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको कहाँ जाना ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है। ऑल्दो अगर आप मास्टर्स में आ रहे हो तो आपको आप अपना ग्रेजुएशन के हिसाब से ही अपना स्ट्रीम चूज करोगे या तो अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से अपना स्ट्रीम चूज करिए। और जो प्रोफाइल है जिनमें सब यहाँ पे हाईली डिमांड है, जैसे आईटी का हो गया, आईटी के कोई भी एरियाज में अगर आप डेवलपर हो, इंजीनियर हो, टेस्टर हो या प्रोजेक्ट मैनेजर हो, कोई भी प्रोफाइल में आप आ सकते हो। हर प्रोफाइल में आईटी में डिमांड है। एंड then आपका नर्सिंग फील्ड में बहुत सारा डिमांड है, आपका फिजियोथेरापी करने वाले लोगों का भी यहाँ पे काफ़ी डिमांड है। बट यहाँ पे डॉक्टर का जो है यहाँ पे एग्जाम्स देना होता है और एग्जाम्स का डेट यूजुअली बहुत जल्दी नहीं मिलता है, लोग आज आज अगले साल के लिए बुकिंग कराते हैं। तो डॉक्टर्स का थोड़ा सा प्रोसेस टफ है, तो डॉक्टर मैं रिकमेंड नहीं करूँगी। एंड then जो दूसरे प्रोफाइल है, अगर आप जिस दूसरे दूसरे जैसे कि आपका स्ट्रीम कुछ और है बट आप वीज़ा के लिए जाना चाहते हो तो केयर होम का जॉब्स आप देख सकते हो। केयर होम के लिए भी मुझे लोग पूछते हैं कि उसके लिए क्या एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है। केयर होम के जॉब्स के लिए एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप स्टूडेंट आए हो तो आप किसी भी एजेंसी के थ्रू केयर होम के जॉब्स में अप्लाई कर सकते हो और आपको वो काम सिखा देंगे और काम पे लगा देंगे। तो आप एक साल तक अभी काम करो और एक्सपीरियंस हो जाओ तो फिर वहाँ पर आप बात कर सकते हो कि मैं स्पॉन्सरशिप लेना चाहता हूँ। तो उस तरीके से आपका प्रोसेस हो सकता है। तो यही था इस वीडियो में। अगर आपको कुछ और जानना हो तो प्लीज़ कमेंट में ही पूछ लीजिएगा। ऑल्दो मैं कहती हूँ कि मुझे आप सोशल मीडिया पे फॉलो करिए, इंस्टाग्राम में भी मैं कोशिश करती हूँ कि आप तक रीच आउट करूँ, क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स हो रखे तो मैं बार बार रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ, इसीलिए आप वीडियो में ही अपना कमेंट अपना क्वेरी रेज करिए ताकि दूसरों को भी हेल्प हो जाए। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सी you, bye bye.